आपके कान सुनने की क्षमता का प्रतिनिधित्व करते हैं। The ear represents the capacity to hear. जब किसी के कान में कुछ दिक्कत आती है और बार बार आती है तो समझ लीजिए कि इसका मतलब यह है कि कुछ ऐसा चल रहा है जिसे आप सुनना नहीं चाहते हो। ऐसे कान के दर्द का मतलब है कि आप बहुत गुस्सा हो जो आपको सुनाई दे रहा है उससे। ये दर्द ज्यादातर बच्चों में आता है। वो ज्यादातर वह सुनना नहीं चाहते हैं जो उनके परिवार में चलता रहता है। घर के नियम अक्सर बच्चे के गुस्से की अभिव्यक्ति को मना करते हैं और चीजों को ना बदल पाने के कारण कान का दर्द पैदा करते हैं। बहरापन बताता है कि किसी को लगातार ना सुनने से इनकार करना है। आपने नोटिस किया होगा, जब एक हस्बैंड और वाइफ में किसी एक को कम सुनता है तो दूसरा बहुत बोलता है और बोलता ही रहता है। Thank you. अगर आपको VIDEO अच्छी लगी तो प्लीज सब्सक्राइब Mind Act.